हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग इंग्लिश ग्रामर के चैप्टर 15 जिसका नाम है इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस, इसके बारे में पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, अगर आपको ये चैप्टर इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस समझना है तो सबसे पहले हमें इस इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में एक वर्ड जुड़ा है सेंटेंसेस, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसको समझेंगे, उसके बाद आप इंट्रोगेटिव सेंट को समझेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। ठीक है, तो आइए जानते हैं कि सेंटेंसेस क्या होते हैं। अरे बच्चों, अगर आप थोड़ा पीछे जाएं तो याद कीजिए, मैंने आपको जब चैप्टर वन पढ़ाया था ग्रामर में, तो मैंने एक चैप्टर पढ़ाया था आपको द सेंटेंस, और मैंने आपको उसमें बताया था कि सेंटेंस क्या होता है। Sentence is a group of words arranged in a particular order which makes a complete sense is called sentence. ठीक है, मैंने उसमें बताया था कि जो सेंटेंस होता है वो वास्तव में शब्दों का एक समूह होता है। क्या होता है? शब्दों का एक समूह होता है जो एक ऑर्डर में, एक पर्टिकुलर ऑर्डर में अरेंज किया जाता है, लगाया जाता है। यानी एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, शब्दों का समूह होता है जिसे हम एक ऑर्डर में लगाते हैं और ऐसे ऑर्डर में लगाते हैं कि वो एक कंप्लीट सेंस दे, यानी पूर्ण बात बताए, पूर्ण अर्थ बताए। ठीक है, उस ग्रुप ऑफ वर्ड्स को, अरेंज अरेंजेड ग्रुप को और एक कंप्लीट सेंस वाले ग्रुप को हम क्या कहते हैं? सेंटेंस कहते हैं। ठीक है, और इसको हम एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए एग्जाम्पल है, Agra my brother elder live in. ठीक है, अब देखिए Agra my brother elder live in, यहाँ पर देखिए बहुत सारे वर्ड हैं। आगरा एक वर्ड है, माई एक वर्ड है, ब्रदर एक वर्ड है, एल्डर एक वर्ड है, लिव्स एक वर्ड है, इन एक वर्ड है, सभी वर्ड हैं। लेकिन अगर मैं इसका मतलब निकालूं, आगरा माई ब्रदर, आगरा मतलब कोई जहाँ है, माई मतलब मेरा, ब्रदर में भाई, एल्डर में बड़ा, लिव माने रहता है, इन मतलब में, मतलब क्या हुआ इसका? आगरा मेरा बड़ा, मेरा भाई बड़ा रहता है में। क्या कोई वर्ड का समूह तो है, ग्रुप ऑफ वर्ड तो है, लेकिन क्या इसका कोई इसका कोई सेंस है, कोई मतलब निकल रहा है? नहीं निकल रहा है। ठीक है, आगरा मेरा भाई बड़ा रहता में नहीं निकल रहा है। ठीक है, तो जब अर्थ नहीं निकल रहा तो इसका मतलब ये सेंटेंस नहीं है। ठीक है, अगर आप इसी सेंटेंस को यहाँ देखिए नीचे एग्जाम्पल में अगर ऐसे लिखते हैं, my elder brother lives in Agra, मेरे बड़े भाई जो है, मेरा बड़ा भाई जो है लिव मतलब रहता है इन आगरा, आगरा में रहता है। ठीक है, तो इसका एक मीनिंग होता है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि अंग्रेजी जब हम लिखते हैं तो सबसे पहले कौन होता है? स्पीकर, बोलने वाला होता है, या जिसके बारे में बोला जाता है, मतलब सब्जेक्ट होता है। उसके बाद वर्ब लिखा जाता है, उसके बाद कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट, जो भी अदर वर्ड होते हैं वो लिखा जाता है। ठीक है, तो ये एक पर्टिकुलर ऑर्डर होता है कि पहले सब्जेक्ट लिखो, फिर वर्ब लिखो, फिर अदर वर्ड लिखो, है ना। उसके अगर नेगेटिव बना रहे हो तो ये ऑर्डर होता है, इंट्रोगेटिव बना रहे हो तो ये ऑर्डर होता है, तो एक पर्टिकुलर ऑर्डर होता है। ठीक है, और उसका एक सेंस बनता है, तो उसे हम सेंटेंस कहते हैं। तो ये तो बात हो गई सेंटेंस की। ठीक है, अब हमें समझना होगा कि ये सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं। तो आइए देखते हैं इसको भी। बच्चों अब यहाँ देखिए, सेंटेंस जो होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं, कई प्रकार के नहीं कह सकते, लेकिन चार प्रकार के होते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पहला सेंटेंस क्या है? स्टेटमेंट, दूसरा इंट्रोगेटिव, तीसरा इम्परेटिव और चौथा है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। स्टेटमेंट में जो भी हम पॉजिटिव या निगेटिव बात करते हैं वो किसमें आता है? स्टेटमेंट में आता है। अब दूसरा सेंटेंस देखिए, इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस किससे कहते हैं? जिस सेंटेंस में हम क्या करते हैं? क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, अब देखिए ये स्टेटमेंट में एग्जांपल देखिए, the Ganga is a holy river, Ganga एक पवित्र नदी है। The sun rises in the east, सूर्य पूरब में उगता है। Indian cricketer play the game very well, Indian cricketer game को अच्छे से खेलते हैं। ये सब सारी पॉजिटिव बातें बताई जा रही हैं, इसलिए स्टेटमेंट सेंटेंस है। ठीक है, लेकिन आप दूसरा देखिए interrogative sentence, are you doctor, क्या आप डॉक्टर हैं? Will they go to America, क्या आप अमेरिका गए हैं, मतलब जाएंगे? Why are you laughing, आप क्यों हंस रहे हो? तीनों सेंटेंस कैसे सेंटेंस हैं? इंट्रोगेटिव हैं। क्यों हैं? क्योंकि ये सब क्वेश्चन कर रहे हैं। Are you doctor, क्या आप डॉक्टर हैं? Will they go to America, क्या आप अमेरिका जाएंगे? ठीक है, वाई आर you laughing, आप क्यों हंस रहे हो? तीनों ही सेंटेंस में क्वेश्चन पूछा जा रहा है और इसमें से दो क्वेश्चन का जवाब आप हाँ या ना में दे सकते हो, और तीसरा जो एग्जाम्पल है आपका इंट्रोगेटिव में, वाई आर you laughing, उसका रीज़न बताना पड़ेगा। भाई ये तीनों ही क्या है? तीनों ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं। Are you a doctor, क्या आप डॉक्टर हैं? तो बोलोगे हाँ मैं डॉक्टर हूँ। अगर हो गए तो बोलना, नहीं हो गए तो बोल देना नहीं। अब दूसरा क्वेश्चन पूछा, will they go to America, क्या वे अमेरिका जाएंगे? तो भाई जाएंगे तो बोलना हाँ जाएंगे, नहीं जाना तो नहीं जाएंगे। ठीक है, लेकिन तीसरा वाई आर you laughing, आप क्यों हंस रहे हो? तो आप ये नहीं बोल सकते कि हाँ हम हंस रहे हैं, नहीं हम नहीं हंस रहे हैं, है ना, ये नहीं बोल सकते, हाँ या ना में नहीं बोल सकते। आपको रीज़न बताना पड़ेगा क्यों हंस रहे हैं। भाई मैंने जोक सुना इसलिए हंस रहा हूँ, नहीं तुमने हरकत ऐसी कर रहे हो इसलिए मुझे हंसी आ गई। मतलब जो भी कारण हो आपको रीज़न बताना पड़ेगा, हाँ या ना में काम नहीं चलेगा। तो हमने यहाँ पे देखा।
कि जो सेंटेंस होते हैं वो शब्दों के ऐसे समूह होते हैं जो एक अर्थ देते हैं, एक कंप्लीट सेंस देते हैं, उनको हम सेंटेंस कहते हैं। किसी को भी नहीं सेंटेंस कह सकते हैं। जो शब्दों का समूह हो, एक ऑर्डर में हो और उनका सेंस बनता हो, उनको सेंटेंस कहते हैं। इस बेस पे हमने सेंटेंस को चार काइंड बताए, चार प्रकार बताए, स्टेटमेंट, इंट्रोगेटिव, इंपरेटिव और एक्सक्लेमेटरी। स्टेटमेंट में हम लोग केवल पॉजिटिव और नेगेटिव बात बताते हैं और इंट्रोगेटिव में हम क्या करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, करते हैं ना। तो अब ये जो क्वेश्चन करते हैं वो उसमें मैंने बताया आपको कि दो तरह के क्वेश्चन करते हैं। एक क्वेश्चन करते हैं जिसका जवाब हमेशा हाँ या ना में होता है। दूसरे, are you doctor, will they to they go to America, क्या आप अमेरिका जाएँ, तो इसका उत्तर हम हाँ या ना में देंगे। लेकिन यहाँ तीसरा एग्जाम्पल मैंने बताया कि दो टाइप के इंट्रोगेटिव, एक हाँ ना वाले यस नो टाइप वाले इंट्रोगेटिव, और जो जो एक दूसरा जो टाइप है वो है रीजनेबल, यानी कारण बताने वाले इंट्रोगेटिव सेंटेंस। ठीक है, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, क्वेश्चन वर्ड का इस्तेमाल करते हुए इंट्रोगेटिव बनाते हैं। तो ऐसे इंट्रोगेटिव सेंटेंस को हम लोग क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। तो इस तरह से इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के हुए, yes no type interrogative question, और दूसरा हुआ क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस। समझ में आया कि नहीं आया? अब ये तो बात हम जान गए कि सेंटेंस जो है चार प्रकार के होते हैं, उसमें एक टाइप जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है, और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में भी दो टाइप होते हैं, यस नो टाइप और क्वेश्चन वर्ड टाइप। ठीक है, तो अब प्रश्न ये होता है कि हम इन सेंटेंस को बनाएंगे कैसे, कैसे पहचानेंगे कौन क्वेश्चन वर्ड वाला है, कौन जो है वो यस नो टाइप वाला इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। ठीक है, तो आप यहाँ देखो, सबसे पहली पहचान तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस की है कि लास्ट में क्वेश्चन मार्क आता है। अगर क्वेश्चन मार्क आए तो समझ जाना कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। अब चेक करना है कि क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव है या नहीं है। ठीक है, मतलब या फिर वो यस नो टाइप इंट्रोगेटिव है कि नहीं है। तो याद रखो बेटा, जब भी हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो हम हेल्पिंग वर्ब या एक्सिलरी वर्ब, ठीक है, उसको हम सबसे पहले लिखते हैं। जैसे आर और विल, ये दोनों एक्सिलरी वर्ब हैं, ठीक है, जिनको हमने पहले लिखा है। उसके बाद आप सब्जेक्ट लिखो, अगर वर्ब है तो वर्ब लिखो, नहीं है तो नहीं लिखो, बाकी के अदर वर्ड लिखो। ठीक है, इसी तरह will they go to America, तो यहाँ देखो हमने विल एक एक्सिलरी वर्ब है, सबसे पहले उसको लिखो, उसके बाद जो है सब्जेक्ट लिखो सेंटेंस का, उसके बाद जो दूसरे शब्द है उनको लिखो। ठीक है, और जो intro question word interrogative sentence होता है उसमें क्वेश्चन वर्ड आते हैं। क्वेश्चन वर्ड कैसे, जैसे what means क्या, वाई मीन्स क्यों, वेयर मीन्स कहाँ, है ना, तुम कहाँ जा रहे हो, वाया वेयर are you going, तुम क्या करते हो, what are you doing. तो देखो ये what, why, how, इस when, where, ये सब क्वेश्चन वर्ड है। और अगर ये सेंटेंस की शुरुआत में आए तो समझ जाना ये क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। जब आप हिंदी पढ़ते हो तो ये सब बीच में आते हैं और जब आप इंग्लिश पढ़ते हो तो ये सब स्टार्टिंग में आते हैं। तो जब भी आपको क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना है, सबसे पहले इनकी जो इंग्लिश लिखो, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब यूज़ करो, उसका सब्जेक्ट, और अगर वर्ब है तो वर्ब लिखो, उसके बाद अदर वर्ड। ठीक है, समझ में आया कि नहीं आया? अब अब हम लोग चलते हैं अपने चैप्टर पर। प्यारे बच्चों, अब आप जो है इस चैप्टर को यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को अच्छे से समझ पाओगे। तो सेंटेंसेस के बारे में मैंने अच्छे से आपको बता दिया कि क्या होते हैं, ठीक है, कितने प्रकार के होते हैं। उन सब प्रकारों में से एक प्रकार होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस, जो क्या करता है, क्वेश्चन पूछने का काम करता है। ठीक है, यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं? इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जो क्या करते हैं, वो क्वेश्चन पूछते हैं। क्या पूछते हैं? क्वेश्चन। ठीक है, और इनके एंड में क्या आता है? इनके एंड में क्वेश्चन मार्क आता है। क्या आता है बच्चों? क्वेश्चन मार्क आता है। तो हम देखिए यहाँ पर do you know में लिखा भी हुआ है। ठीक है, क्या लिखा हुआ है? An interrogative sentence ask a question and ends with question mark. अगर किसी इंट्रोगेट कोई सेंटेंस क्वेश्चन पूछता है तो वो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है और end with a question mark. और को, जिस भी सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क लगा हो वो क्या होता है? इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। अब आप ये बात अच्छे से समझ गए। ठीक है, लेकिन मैंने एक बात और भी बताई थी आपको कि जो हम क्वेश्चन करते हैं वो दो तरह के क्वेश्चन करते हैं। एक क्वेश्चन का तो आंसर हम हाँ या ना में देते हैं और दूसरे क्वेश्चन का आंसर हमें क्या बताना पड़ेगा? डिटेल में देना पड़ता है, उसका रीज़न बताना पड़ता है। ठीक है, उसका आ, उसको अच्छ उसको थोड़ा सा व्याख्या करनी पड़ती है, डिटेल में बताना पड़ता है, है ना। जैसे मैं आपसे, अगर आपने क्या किया, अपने पापा कुछ लेके आए, आपने खा लिया, मम्मी को नहीं बताया, ठीक है, और मतलब मान लो पापा कुछ मिठाई लेके आए और आप गए किचन में, आपको दिखा, आपने कहा खा लिया उठा के, और मम्मी बाद में गई और जो है मम्मी साहब ने पूछा नहीं और मम्मी को पता नहीं था, मम्मी गई किचन में, देखा भाई गायब है वो चीज़ थोड़ी सी, ठीक है, तो उन्होंने पूछा बेटा आपने खाया? तो आप क्या कहते हो? अगर आपने खाया होता है तो आप बोलते हो हाँ मम्मा खाया मैंने, अब नहीं खाया होता तो बोलते हो नहीं खाया। तो मम्मी ऐसे तो पूछती हैं कि बेटा यहाँ पे पापा जो कल लाए थे मिठाई वो रखी थी, क्या आपने ली है, आपने खाया है? तो आप बोलते हो हाँ मम्मी, मैंने, मैं आया था, मुझे मन हो रहा था देख के, इसलिए मैंने खा लिया। हाँ या ना में उत्तर दे दिया आपने, हाँ खाया है। नहीं खाया होता तो बोलते नहीं खाया है, तो मम्मी सोचती भाई चूहे ने खा लिया है, है ना, ठीक है। तो हाँ या ना में उत्तर दिया। तो ऐसे सेंटेंस, ऐसे इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो हाँ या ना में उत्तर दिए जा सकें उनको हम yes no type interrogative sentence कहते हैं। लेकिन जिनको हमें डिटेल में बताना पड़ता है उसको हाँ या ना में जवाब नहीं दिया जा सकता है। जैसे अब बाजार जा रहे हो, है ना, तो वेयर are you going, तुम कहाँ जा रहे हो, तो बताना पड़ता है ना भाई हम बाजार जा रहे हैं, सब्जी लाने जा रहे हैं, ठीक है। आपने नहीं बोला हाँ नहीं, ऐसे नहीं बोलते इस तरह। तो अब मैंने पूछा आपसे कि when you get up early in the morning, यानी सुबह जल्दी तुम कि, कितने बजे उठते हो, तो आपको बताना पड़ता है कि भाई मैं सुबह आठ बजे नौ बजे उठता हूँ। ऐसे नहीं बोलोगे। मैं मैंने पूछा कि कितने बजे उठते हो, तुम बोला हाँ उठते हैं, नहीं उठते हैं, ऐसे नहीं बोल सकते। वहाँ बोलना पड़ेगा कि बताना पड़ेगा कि भाई मैं पाँच बजे उठता हूँ, मैं छः बजे उठता हूँ, बताना पड़ेगा। तो ऐसे interrogative sentence question word interrogative sentence होते हैं। और पिछले काइंड्स ऑफ सेंटेंस में इंट्रोगेटिव मैंने बताया था कि जब भी हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हो या, या असर्टिव सॉरी एक्सिलरी वर्ब, जैसे is, am, are, was, were, है ना, क्या नाम, हैज़, have, इन सबसे स्टार्ट हो, ठीक है, will, shall, इन सबसे स्टार्ट हो, है ना, ये सब हमारे एक्सिलरी वर्ब होते हैं। इसी तरह मॉडल एक्सिलरी वर्ब भी होते हैं, जैसे can, could, may, might, ये सब हमारे मॉडल एक्सिलरी वर्ब होते हैं। अगर इनसे स्टार्ट हो, वर्ब से स्टार्ट हो, तो, तो समझ जाना कि ये कौन सा है, yes no type interrogative sentence है, ठीक है। और अगर क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट हो रहा हो, जैसे कि वेयर, वाई, how, who, है ना, तो ये सब क्वेश्चन वर्ड होते हैं। जैसे what means क्या, वाई मीन्स क्यों, वेयर मीन्स कहाँ, when means कब, हाउ मतलब कैसे, how much कितना, how many कितने, ये सब क्वेश्चन वर्ड होते हैं। इनसे अगर स्टार्ट हो जाए तो तुरंत समझ जाना कि ये हमारे कैसे सेंटेंस हैं, ये हमारे interrogative question word interrogative sentence हैं, ठीक है बच्चों। अब बात आती है इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाए कैसे, तो हमेशा याद रखना कि दो स्ट्रक्चर याद रखना। सबसे पहले सेंटेंस में ये ढूंढो कि एक्शन क्या है, ठीक है। सबसे पहले ये देखो कि सब सॉरी सबसे पहले ये देखो कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या है, ठीक है। मतलब सब्जेक्ट कौन, जिसके बारे में बात की जा रही हो या जो सेंटेंस में काम करता हो। जैसे मैं पानी पीता, कौन पानी पीता है, मैं, तो मैं क्या हुआ, सब्जेक्ट हुआ। या मैं बोलूँ मैं एक डॉक्टर हूँ, तो मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, मैं मतलब मेरे बारे में बात कर रहा हूँ, तो मैं जो हुआ वो सब्जेक्ट हुआ। इसी तरह आप ढूंढिएगा, सब्जेक्ट को देखा, अब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग क्या जो है वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग टेंस देखो कि कौन सा टेंस यूज़ हो रहा है। अगर प्रेजेंट टेंस है तो उसके अकॉर्डिंग, पास्ट टेंस है तो उसके अकॉर्डिंग, फ्यूचर टेंस है तो उसके अकॉर्डिंग क्या यूज़ करो, एक्सिलरी वर्ब यूज़ करो। Is, am, are, was, were, ये जो भी हो, ठीक है, उसको सबसे पहले लिखो। उसके जस्ट बाद में सब्जेक्ट लिख दो, ठीक है, और उसके बाद में अगर अदर अदर वर्ड्स लिखो, अगर वर्ब है तो उसको पहले लिखो और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दो, ठीक है, तो वो यस नो टाइप बन जाएगा इंट्रोगेटिव सेंटेंस। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव बनाना है तो सबसे पहले सेंटेंस में ये देखो कौन सा क्वेश्चन आया है, वर्ड आया है, जैसे क्या, क्यों, कब, कहाँ, तो उनकी अंग्रेजी सबसे पहले लिखो। उसके बाद जो भी ऑक्सिलरी वर्ब है उसको लिखो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, टेंस के अकॉर्डिंग, और उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद अगर वर्ब है तो वर्ब, नहीं है तो कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट जो भी है वो सब लिख करके क्वेश्चन मार्क लगा दो। इस तरह से हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस कंस्ट्रक्ट करते हैं, कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल के माध्यम से भी आप समझ लीजिए। जैसे यहाँ देखिए लिखा हुआ है वाज the book interesting, क्या बुक नहीं sorry was the book interesting, क्या बुक इंटरेस्टिंग थी, मज़ेदार थी। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है, यस नो में पूछ रहा है, हाँ तुम अच्छी है तो बोलोगे हाँ, नहीं तो नहीं। इसी तरह हैड ही ए पैरेट, क्या वो पैरेट रखता है, तो अगर होगा तो ठीक, नहीं होगा तो नहीं, ठीक है। देखिए सब में क्वेश्चन मार्क लगा है, ये पहचान है क्वेश्चन इंट्रोगेटिव सेंटेंस की। और इन दोनों में देखिए वाज और हैड दोनों एक्सिलरी वर्ब हैं, इनसे स्टार्ट हुआ है, तो ये भी पहचान है यस नो टाइप इंट्रोगेटिव की, है ना बच्चों, ठीक है। इसी तरह दूसरे एग्जाम्पल भी है। अगर इसी सेंटेंस में इसी वॉज को, वॉज the book interesting में वॉज को अगर मैं सब्जेक्ट the book के बाद में लिख दूं तो क्या बनेगा, द बुक वॉज इंटरेस्टिंग, ठीक है, द बुक वॉज इंटरेस्टिंग, ठीक है। अगर द बुक वॉज इंटरेस्टिंग को अगर मैं इंट्रोगेटिव बनाना होता है तो ये जो वॉज है मैं उठा के आगे लिख देता तो क्या बन जाता, वॉज द बुक इंटरेस्टिंग, और क्वेश्चन मार्क लगा देता है। इस तरह अगर मैं इसे पॉजिटिव सेंटेंस बनाना होता तो मैं क्या लिखता, सेकंड को हैड ही ए पैरेट को क्या लिखता है, ही हैड ए पैरेट, वो पैरेट रखता है। और जब इसका इंट्रोगेटिव बनाना होता तो मैं हैड जो ऑक्सिलरी वर्ब है उसको पहले लिख देता, उसके बाद हैड ऑक्सिलरी वर्ब को पहले लिख देता, उसके बाद सब्जेक्ट को लिखता, और फिर बाद में उसके बाद और जो वर्ब होता तो वर्ब लिखता, नहीं होता मतलब एक्शन वर्ड होता है जैसे कुछ भी होता तो वो लिखता, उसके बाद ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट जो अदर वर्ड्स होते हैं उनको लिख देता, ठीक है। तो इस तरह से जो है जो है इस तरह से हम एक्सिलरी वर्ब हैड, फिर इसका सब्जेक्ट, उसके बाद अदर वर्ड को लिख के हम जो है क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस बना सकते हैं।
I hope आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। ठीक है, अब यहाँ देखिए बाकी और भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कैन ही वर्क हार्ड, क्या वो कठिन मेहनत कर सकता है। देखिए यहाँ पे कैन जो है वो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, इससे स्टार्ट हुआ है, तो ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, yes no type interrogative sentence है। ठीक है, इसी तरह have they seen the movie, क्या उन्होंने मूवी देखी, इसमें भी क्वेश्चन पूछ रहा है। कैन सोनिया स्पीक हिंदी, क्या सोनिया हिंदी बोल सकती है, इसमें भी क्वेश्चन कर रहा है। तो इस तरह से प्यारे बच्चों हम लोगों ने इंट्रोगेटिव सेंटेंस को जाना कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्या होते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्वेश्चन पूछने का काम करते हैं। ठीक है, और क्वेश्चन मार्क इनकी पहचान होती है, इनके एंड में क्वेश्चन मार्क लगता है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के, यस नो टाइप इंट्रोगेटिव और क्वेश्चन वर्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस। कैसे बनाते हैं, सबसे पहले वर्ब लिखते हैं, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर अदर वर्ड्स, ऑब्जेक्ट, कॉम्प्लीमेंट वगैरह। ठीक है, अब वर्ब में भी दो तरह के वर्ब होते हैं, एक मेन वर्ब होता है और एक ऑक्सिलरी वर्ब होता है। तो ऑक्सिलरी वर्ब को पहले लिखते हैं और मेन वर्ब को सब्जेक्ट के बाद में लिखते हैं। ठीक है बच्चों, I hope आप अच्छे से समझे होंगे और घर पे इसको अच्छे से पढ़िए, प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।